कांग्रेस की महासचिव प्रियंका गांधी दिल्ली में 26 जनवरी को ट्रैक्टर रैली के दौरान मारे गए किसान के परिजनों को सांत्वना देने रामपुर जा रही थी। वो सुबह अपनी कार से दिल्ली से रामपुर के लिए रवाना हुई। प्रियंका गांधी के काफिले में चल रही कारें हापुड़ ज़िले के गढ़मुक्तेश्वर में नेशनल हाईवे नाइन फ्लाईओवर पर हादसे का शिकार हो गई। अचानक ब्रेक लगने से दो तीन गाड़ियाँ आपस में टकरा गईं। हालाँकि प्रियंका गांधी को इस दौरान कोई नुकसान नहीं पहुँचा और कहा जा रहा है कि कार कार्यकर्ताओं की थी। इस दौरान नेशनल हाईवे पर लंबा जाम देखने को मिला। आपको बता दें कि कांग्रेस महासचिव और यूपी के प्रभारी प्रियंका गांधी दिल्ली में 26 जनवरी को ट्रैक्टर परेड के दौरान हादसे में मरने वाले युवक के परिवार से मिलने के लिए रामपुर रवाना हुई। 27 साल के नवरीत सिंह का ट्रैक्टर पलटने से मौत हुआ था। प्रियंका गांधी नवरीत के परिवार वालों से मिलने और शोक जताने जा रही हैं। कांग्रेस की ओर से दी गई जानकारी के मुताबिक करीब साढ़े ग्यारह बजे नवरीत की शोक सभा में शामिल होंगी। सूत्रों के मुताबिक पहले राहुल गांधी का उनके साथ जाने का कार्यक्रम था, लेकिन लोकसभा चलने की वजह से और बहस होने की संभावना के चलते फ़िलहाल प्रियंका गांधी को अकेले ही जाना पड़ रहा है। यूपी कांग्रेस अध्यक्ष अजय कुमार लल्लू ने कहा है कि कांग्रेस महासचिव प्रियंका गांधी आज रामपुर जाएँगी। 26 जनवरी को ट्रैक्टर रैली के दौरान जान गंवाने वाले किसान नवनीत के परिवार से मिलेंगी। ज़ाहिर है कि नवनीत सिंह ऑस्ट्रेलिया पढ़ाई के लिए गया था और हाल ही में भारत लौट कर आया था। भारत आने के बाद वो दिल्ली की सीमाओं पर चल रहे किसान आंदोलन में शामिल होने गया था। उनकी मौत के बाद ऐसी भी खबरें आई थी कि परिवार को उनके आंदोलन में शामिल होने की जानकारी भी नहीं थी। आज नवरीत सिंह का भोग और अंतिम अरदास है। इसमें शिरकत करने के लिए कई नेता भी पहुँच सकते हैं, ऐसी संभावना जताई जा रही है। प्रियंका गांधी के अलावा रालोद के राष्ट्रीय उपाध्यक्ष जयंत चौधरी, विधानसभा में नेता प्रतिपक्ष राम गोविंद चौधरी के अलावा अन्य कई नेताओं के आने की संभावनाएँ जताई जा रही हैं। Team local vocal.
हमारी वीडियो कैसी लगी हमें कमेंट्स बॉक्स में जरूर बताएँ। अगर वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें।